दोस्तों दोस्तों नवरात्रि के पावन मौके पर अगर आप कुछ उपाय कर लेते हैं तो भगवान आपके ऊपर और आपके परिवार के ऊपर हमेशा आशीर्वाद बनाए रखते हैं और आपके घर में कभी भी दरिंदगी नहीं आती है, हमेशा सुख और शांति बनी रहती है। दोस्तों नवरात्रि पर देवी पूजन और नौ दिन के व्रत का बहुत महत्व है। इन नौ दिनों में हर किसी को कुछ नियमों का पालन करना चाहिए। आइए जानते हैं नवरात्र के समय में कौन से काम नहीं करने चाहिए। नवरात्रि में नौ दिन का व्रत रखने वालों को दाढ़ी, मूंछ और बाल नहीं कटवाने चाहिए। इस दौरान बच्चों का मुंडन करवाना शुभ होता है। नवरात्रि के दौरान हल्का और सात्विक भोजन करना चाहिए। नवरात्र के दौरान खाने में प्याज, लहसुन और नॉनवेज बिल्कुल न खाएं। नौ दिन का व्रत रखने वालों को काले रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। इस दौरान सिलाई, कढ़ाई जैसे काम भी वर्जित होते हैं। नवरात्र के दौरान नाखून काटना भी वर्जित होता है, इसलिए नवरात्र शुरू होने से पहले ही नाखून काट लेने चाहिए। व्रत में शारीरिक और मानसिक दोनों ही तरह से संयम जरूरी है। विष्णु पुराण के अनुसार नवरात्रि व्रत के समय तंबाकू चबाने और शारीरिक संबंध बनाने से भी व्रत का फल नहीं मिलता है। संभव हो तो नवरात्र के दौरान व्रत रखने वाले लोगों को बेल्ट, चप्पल, जूते, बैग जैसी चमड़े की चीजों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर आप नवरात्रि में कलश स्थापना कर रहे हैं, माता की चौकी का आयोजन कर रहे हैं या अखंड ज्योति जला रहे हैं तो इन दिनों घर खाली छोड़कर नहीं जाएं। पूजा घर को गंदा नहीं रखें। बिना दीपक जलाए कभी भी शक्ति की पूजा नहीं की जा सकती है। नवरात्र के दौरान आप चाहे व्रत रख रहे हो या नहीं, बिना स्नान किए भोजन न ग्रहण करें। स्नान के बाद दुर्गा माँ की पूजा करें और फिर भोजन ग्रहण करें। विष्णु पुराण के अनुसार नवरात्रि व्रत के समय दिन में नहीं सोना चाहिए। नवरात्र के दौरान मांसाहार और शराब इत्यादि से बिल्कुल दूर रहना चाहिए। नवरात्र के दौरान दुर्गा माँ की कृपा पाने के लिए घर में कलह का माहौल बिल्कुल नहीं होना चाहिए। लड़ाई झगड़े और वाद विवाद से बचना चाहिए। व्रत के दौरान अगर फल खा रहे हैं तो एक बार में ही उसे खत्म कर लें, कई बार में नहीं। व्रत में नौ दिनों तक खाने में अनाज और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। खाने में कुट्टू का आटा, समारी के चावल, सिंघाड़े का आटा, साबूदाना, सेंधा नमक, फल, आलू, मेवे, मूंगफली खा सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।